परिचय क्या तुम कुछ लिखोगी? हाँ, मुझे बताओ क्या लिखना है? तो लिखो, एकस एक संख्या है एकस में स्वायम, एकस गुणा करने पर जो संख्या हमें मिलेगी मेरे पास ठीक उतनी ही किताबें है ठीक है अब तुम्हारे पास जो संख्या है वो एकस से दो गुनी है और हमारे मित्र के पास दो किताबे है अब सभी किताबों की संख्या जोल लो और बताओ कि तुम्हें क्या व्यनजक मिला रुको, मुझे कहीं लिखने दो एक संख्या एकस है यदि हम X में स्वायम X का गुणा करें, तो हमें X वर्ग मिलता है. इसलिए हमारे पास X वर्ग किताबें हैं. और मेरे पास जो संख्या है, वो दो X है. और हमारे मित्र के पास दो किताबें हैं. ठीक, और इनके योग से हमें ये व्यनजक मिलेगा. क्या तुम जानती हो कि व्यनजक किसे कहते हैं? नहीं, लेकिन मुझे बहुत सुरुची पूर्ण लग रहा है. ये प्राश्नेक बहुपद था. आओ मैं तुम्हें विस्तार से समझाती हूँ. उद्देश लिखना और बहुपदों से संबंधित प्रश्नों को हल करना. एक जर राशी वाले बहुपद एक बहुपद केवल जोड़े, घटाएं या गुणा किया जा सकने वाले पदों से बनता है. एक बहुपद ऐसा दीखता है. बहुपद बहु और पद से मिलकर बना है, जिसका मतलब है कई पद. एक बहुपद में निमन लिखित हो सकते हैं, अचर राशी जैसे तीन, घटा पीस या एक पटे दो, चर राशी जैसे एक्स और वाई, घादांक जैसे वाई वर्ग में दो, लेकिन सिर्फ शुन ने एक, दो, तीन इत्यादी. एक चर राशी में बहुपद वह बहुपद होता है, जिसके व्यन्जक में सिर्फ एक चर राशी होगी. जैसे दो, एक्स वर्ग जमा एक्स, वाई की खा तीन, जमा वाई, जमा एक इत्यादी. परिभाशाएं गुणांक चार एक्स वर्ग को एक पद भी कहा जा सकता है. दो पदों वाले बहुपद जैसे दो एक्स जमा वाई या एक्स वर्ग घटा चार को दो इपद भी कहा जा सकता है. तीन पदों वाले बहुपद जैसे दो एक्स जमा वाई जमा जेड या एक्स की घट चार जमा चार एक्स वर्ग घटा चार को त्रीपद भी कहा जा सकता है. अंश बहुपद के किसी भी व्यानजक के सबसे बड़े घातांक को उस बहुपद का अंश कहते हैं. किसी भी बहुपद का अंश जानने के लिए आपको उसका सबसे बड़ा घातांक निकालना होगा. चलिए, अगली स्क्रीन में बहुपत का घातांक निकालना सीखते हैं. उधारण 4X वर्ग जमा 6X जमा 5 इस बहुपत के 3 पत हैं, पहला 4X वर्ग है, दूसरा 6X और तीसरा 5 है, पहले पत का घातांक 2 है. दूसरे पत का घातांग एक है, क्योंकि 6X बराबर 6X की घात एक है. तीसरे पत का घातांग शुन है, क्योंकि 5 बराबर 5X की घातांग शुन है. और किसी भी चर अचर राशी का घातांग यदि शुन है, तवह राशी हमेशा एक के बराबर होगी. इस प्रकार 5X की घातांग शुन ने बराबर 5 गुणा एक बराबर 5 गुणा एक बराबर 5 चुनकि सबसे बड़ा घातांग दो है. इसलिए 4X वर्ग जमा 6X जमा 5 का अंश दो होगा. बहुपद का अंश वह बहुपद जिसका अंश एक हो, रेखिए बहुपद कहलाता है. इसका सामाने सवरूप AX जमा B है, जहां A और B अचर राश्या हैं और A शुन के बराबर नहीं है. वह बहुपद जिसका अंश दो हो, वर्ग ये बहुपद कहलाता है. इसका सामाने सवरूप AX वर्ग जमा BX जमा C है, जहां A, B और C अचर राश्या हैं और A शुन के बराबर नहीं है. वह बहुपद जिसका अंश तीन हो, त्री घात ये बहुपद कहलाता है. इसका सामाने सवरूप AX की घातीन जमा BX वर्ग जमा CX जमा D है, जहां A, B, C और D अचर राश्या हैं और A शुन के बराबर नहीं है. यदि किसी बहुपद में सभी अचर राश्या शुन हैं, अर्थात A शुन बराबर A1 बराबर A2 बराबर A3 बराबर इत्याती बराबर A N बराबर शुन तो वह बहुपद शुन बहुपद कहलाता है. शुनने बहुपद को शुनने से दर्शाते हैं. शुनने बहुपद का अंश परिभाशित नहीं है. बहुपद के शुनने बहुपदों की चर राश्यों के आधार पर हम उन्हें P, X, Q, X, P, Y आधी तरह से दिखाते हैं. उधारनार्थ, P, Y, बराबर, Y की घात तीन, जमा Y, जमा एक. R, Y, बराबर, 2, घटा Y, घटा Y वर्ग, जमा 6, Y की घात 5. अब इस बहुपद को देखें, Q, Y, बराबर, 2, Y की घात तीन, घटा 5, Y वर्ग, जमा 3, Y, घटा 6. यदि हम Y कमान एक रखतें, तो हमें यह प्राप्थ होगा. जो 2, घटा 5, जमा 3, घटा 6, यानि घटा 6 के बराबर होगा. इसलिए Y बराबर एक रखने पर Q, Y कमान घटा 6 होगा. अब हमें P, Y बराबर, Y जमा एक को हल करना चाहिए. वाई कमान एक रखने पर हमें P बराबर दो प्राप्थ होगा. अब वाई कमान रिण एक रखने पर हमें P, रिण एक बराबर, रिण एक, जमा एक मिलता है, जो 0 के बराबर है. चुकि P, घटा 1 बराबर 0 है, इसलिए हम कह सकते हैं कि बहुपद P, Y का 0 गटा 1 है. बहुपदों के 0 को बहुपदों का मूल भी कहते हैं. एक अशुने अचर बहुपद का कोई 0 नहीं होता. एक रेखिये बहुपद का केवल एक 0 होता है. उधारण देखिये और बताईए कि घटा 4 और 4 बहुपद X घटा 4 के 0 हैं या नहीं. हल गटा 4 बराबर गटा 8 और P4 बराबर 0 है. इसलिए 4 तो X घटा 4 का 0 है लेकिन घटा 4 नहीं है. चलिए. अब हम बहुपद Q U बराबर 2 U जमा एक का 0 निकालते हैं. हल. किसी भी बहुपद का 0 निकालना किसी समिकरन को हल करने जैसा ही है. इसलिए हम PX बराबर 0 को हल करेंगे. इसलिए 2 U जमा एक बराबर 0 हमें U बराबर घटा 1 बटा 2 यह परिणाम देता है. इसलिए घटा 1 बटा 2 बहुपद 2 U जमा एक का 0 है. शेशफल प्रमय अंक गनित में हम कैसे भाग देते थे जहां हमें याद है. उधारनार्थ साथ को दो से भाग देने पर तीन आता है और शेशफल एक बचता है. भाग के प्रतेख हिस्से का एक नाम है भाजे, भाजक, भागफल, शेशफल इसे इस रूप में भी लिखा जा सकता है. भाजे पराबर भाजक गुणा भागफल जमा शेशफल ठीक इसी तरह हम बहुपदुन को भी विभाजित कर सकते हैं. उधारनार्थ पांच एक्स वर्ग जमा एक्स जमा एक और एक्स का गुणाच है. अब देखते हैं कि शेशफल प्रमय क्या कहता है. माना कि पी एक्स ऐसा बहुपद है जिसका अंश एक या उससे बड़ा है. माना एक कोई वास्तविक संख्या है. यदि पी एक्स में रेखिये बहुपद एक्स घटा एसे भाग दिया जाए तो शेशफल प्रमय कहते हैं. उधारण पी एक्स में क्यू एक्स से भाग दिजिये जहां पी एक्स पराबर एक्स की घटा 3 घटा 6 एक्स वर्ग जमा 11 एक्स घटा 6 और क्यू एक्स पराबर एक्स घटा 1 है. हम इसे इस तरह भी लिख सकते हैं. अगले चरण में बहुपत के पहले पद में सबसे अधिक घातांक वाला पद पहला पद होगा. गुणांक के एक्स वाले हिस्से से भाग देना होगा. इस इस्तिती में X की घात 3 में X से भाग देने पर X वर्ग मिलेगा जिसे आप भाग चिन्ह के शीर्ष पर लिखेंगे अगले चरण में आप उस पत को भाजक से गुणा करेंगे जो आपने भाग चिन्ह के शीर्ष पर लिखा है इस इस्तिती में आप घन X घटा वर्ग X पाने के लिए X घटा एक का वर्ग X से गुणन करेंगे इसके बाद इसे विभाजन पंक्ती के अंतरगत घटाएंगे घटाने से आप उस पद से छुटकारा पा जाएंगे जिसका घातांग सबसे अधिक होगा जिससे बहुपत का आकार छोटा हो जाएगा और जो एक शेश फल होगा अब हमारे पास एक नया बहुपत है जिसके लिए हम दूसरा चरण दोहराएंगे इस उधारण में हम पान्च X वर्ग में X से भाग देंगे और परिणाम घटा पाँच X को उस पत के साथ चोड़ देंगे जो पहले से भाग चिन्न के शीर्ष पर है अब हम तीसरे चरण को दोहराएंगे अभी जो परिणाम भाग चिन्न के शीर्ष पर है जो हमें चोड़ने के बाद मिला है उसमें हम पूरे भाजक से गुणा करेंगे और फिर बहुपत को भाग देने के बाद जो हमें मिला है उसे गुणन फल में से घटा देंगे अब भाग चिन्न में हमारे पास एक नया बहुपत है जैसा कि आप पहले ही अनुमान लगा चुके होंगे कि बहुपत के पहले पत को हम भाजक के एक से हिस्से से विभाजित करके दूसरे चरण को दोराएंगे अब जो भी भाग पलाएगा उसे भाग चिन्न पर पहली से ही इस्थित परिणाम के साथ जोड़ दीजिए अब हम सबसे आखिर में चोड़े का इपद में पूरे भाजक से गुणा करेंगे और फिर विभाजित बहुपत में से प्राव्ट परिणाम को घटा देंगे एक नया बहुपत प्राव्ट करने के लिए घटाने वाला चरण दोराएंगे यहां प्राव्ट शेश भल शूने है क्योंकि हम पी एक्स को गुणक एक्स रिण एक से पूरी तरहा विभाजित कर चुके हैं यदि आप इस चरण तक पहुँच चुके हैं तो आपको परिणाम मिल चुका है क्योंकि किसी में भी शूने से भाग देने पर हमें शूने ही मिलेगा दो एक्स की घाद चार जमा एक्स की घाद तीन घटा एक्स वर्ग जमा एक्स जमा तीन में एक्स घटा एक से भाग देने पर शेश भल क्या होगा हल यहां पी एक्स बराबर दो एक्स की खाद चार जमा एक्स की खाद तीन घटा एक्स वर्ग जमा एक्स जमा तीन और एक्स घटा एक कशोन ने एक है इसलिए पी एक बराबर दो एक की खाद चार जमा एक की खाद तीन घटा एक वर्ग जमा एक जमा तीन बराबर छे इसलिए शेशभल प्रमय के अनुसार दो एक्स की खाद चार जमा एक्स की खाद तीन घटा एक्स वर्ग जमा एक्स जमा तीन में एक्स घटा एक से भाग दे बहुपत का गुड़न खंड, गुड़न भल प्रमय, यदी PX एक बहुपत है, जिसका अंश, N बड़ा है एक से, जहां N बराबर एक है, और A कोई भी वास्तविक संख्या है, तो, यदी P A बराबर शुन है, तो X घटा A, PX का एक गुड़न भल होगा, और यदी X घटा A, PX का गुड़न भल है, तो P A बराबर शुन होगा, गुड़न भल के उधारण बराबर एक की जांच करते हैं, इसलिए, X घटा A, दिये गए बहुपत का गुड़न खंड होगा, दिये गए बहुपत में X घटा A से भाग देने पर, हमें 2X घटा 3 मिलता है, इसलिए, दिये गए बहुपत के गुड़न खंड, X घटा एक और 2X घटा 3 होंगे, बीज गणितिये चिन्न, यहां कुछ बीज गणितिये चिन्न हैं, हम जिन्हें पहचानना सीखेंगे, उधारण, सीधा सीधा गुणा किये बिना 107 गुणा 104 का मान बताईए, हल, समीकरण की गणना करके हल करने पर, हमें 11128 प्राप होगा, क्या आप चानते हैं? बहुपद ये गुरंदखंड के वास्तविक्षून्यों की संख्या, बहुपद के अंश से अधिक नहीं होती. एक बहुपद के वास्तविक्षून्यों की संख्या, उस बहुपद के अंश के बराबर या अंश से दू के गुडन फल में कम की संख्या के बराबर होगी। इसलिए छै अंश के बहुपत के वास्तविक शुन्यों की संख्या छै, चार, दो या शुन्य होगी। तथा पांच अंश के बहुपत के वास्तविक शुन्यों की संख्या पांच, तीन या एक होगी। विशम अंश के सभी बहुपदों का कम से कम एक वास्तविक्षू ने होता है, यह तत्थे उपर कही गई बातों के आधार पर निकला है किसी बहुपद का सबसे बड़ा अंश, टरनिंग पॉइंट्स कम से कम एक अधिक होना चाहिए सारांश आए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं एक बहुपद PX, एक चर राशी X में, X रूपों में एक बीच ये अभिव्यक्ति है PX बराबर ANXN जमा AN घटा एक, X की घाथ N घटा एक जमा इत्यादी जमा A2X वर्ग जमा A1X जमा A09 जहां A09, A1, A2 इत्यादी AN अचर राशिया है और AN जो बराबर नहीं है 0 के एक पद के बहुपद को एक पद कहते हैं दो पदों के बहुपद को दुई पद कहते हैं तीन पदों के बहुपद को त्री पद कहते हैं एक अंश के बहुपद को रेखिये बहुपद कहते हैं दो अंश के बहुपद को वरगिये बहुपद कहते हैं तीन अंशों के बहुपद को त्री घात ये बहुपद कहते हैं यदि P A बराबर 0 है तो एक वास्तविक संख्या A एक बहुपद P X का 0 होगी इस इस्थिति में A समिकरण P X बराबर 0 का मूल कहा जाता है एक चर्राशी वाले हर रेखिये बहुपद का एक विशिष्ट शूने होता है एक अचर्राशी जो शूने नहीं है इसके बहुपद का कोई शूने नहीं होता और हर वास्तविक संख्या का शूने बहुपद का एक शूने है शेशफल प्रमय PX कोई बहुपद है जिसका अंश A किया उससे बड़ी कोई भी वास्तविक संख्या है यदि PX में रेखिये बहुपद X घटा A से भाग दिया जाए तो शेशफल P A बशता है गुणन फल प्रमय यदि P A बराबर 0 है तो X घटा A PX का एक गुणन फल होगा और X घटा A PX का गुणन फल है तो P A बराबर 0 होगा जाए पा खरूज का गुणन फलघ tक j cushion जाए यदाल का उने phải हो बनाए यद्ट लोगदू